तालाब के नीचे 107 साल से चिपा था ये राज, सामने आई चौकाने वाली सरचाई अमेरिका की लेक सुपीरियर की गहराईयों में एक ऐसी चीज मिली जिसे देखकर लोग हैरान है अकसर जम जाने वाले इस तालाब के नीचे 270 फीट की गहराई पर 117 साल पुड़ाना जहाज मिला है चौकाने वाली बात ये थी कि एक सधी बात भी ये अब वैसे ही हाल में है जैसा हुआ करता था फोटोग्राफर्स की टीम ने गोता लगा कर इसकी हैरान कर देने वाली फोटो जोर वीडियो कैप्चर किये है 1911 में डूबा था जहाज दैश 200 फीट लंबा ये जहाज स्कोटलेंड में बना था 35 साल की फोटोग्राफर बैकी ने गोता खोरों की मदर से ये खतरना डाइव लगाई बैकी ने कहा उस जहाज को देखते ही लगा मानो हम पुराने दोर में आ गए थे अंदर से वो बेहत ड़ावना था मैंने कभी भी कोई ऐसा डूबा जहाज नहीं देखा जो इतनी सही हाल में हो उसे देखकर लगा कि मैं सपना देख रही हूँ इसे देखना और इसके फोटोज कैप्चर करना अपने आप में अनोखा अनुभव है हर चीज थी जगह पर दैश फोटोग्राप हज और डाइवर्स की टीम ने बताया कि शिप के अंदर की चीज़ें बिलकुल विवस्ति थी प्यानो अपनी जगह था, कुरसियां भी अपनी जगह थी बैकी ने आगे कहा, ऐसा लग रहा था कि मानो यहां कोई रहता हो जान पर खेलकर की फोटोग्राप ही दैश बैकी ने बताया कि उन्होंने जान हतेली पर रखकर ये इस शिप के फोटो लिए 270 फीट की गहराई पर उनके पास फोटो लेने के लिए 25 मिनट की आकसीजन थी वहीं सतह तक लौटने में उन्हें 75 मिनट लगे उनके पास कुल 100 मिनट की आकसीजन थी ऐसे में एक मिनट धमवाना भी जान लेवा हो सकता था